हलो फ्रेंद्स NDC News देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ अरशना कॉशल NDC News हर बार आपके लिए लेकर आता है कुछ खास और special stories तो दोस्तों देखना ये रहेगा कि आज NDC News में आपके लिए क्या है खाँ वहां निर्माथा कंपनी सुजूकी ने भारत में 6125 को CBS के साथ लॉंच कर दिया एक अप्रेल 2019 में भारत के नए सेफटी स्टेंडर्ड लागू होने वाले हैं जिसमें 150cc से कम पावर की मोटर साइकल में CBS अनिवारे हो जाएगा वहीं पर 150cc से जादा पावर के वाहानों में ABS का होना अनिवारे है ऐसे में कमपनी ने ये बदलाओ किये हैं अब अगर कीमत की बात की जाए तो कमपनी ने इस नए मॉडल की कीमत 5667 रुपए रखी है जो नॉन CBS मॉडल से सिर्फ 690 रुपए ही जादा महंगा है ये अपडेशन 1 अपरेल 2019 से भारत में लागू हो जाएगा इसके साथ ही सेफटी रेगुलेशन को देखते हुए ये किया गया है वहीं पर नॉन CBS मॉडल की कीमत 55970 रुपए है जिसमें सिर्फ ड्रुम ब्रेक मिलते हैं और साथ ही कमपणी एक अपरेल 2019 से पहले तक स्टॉक में बचे नॉन CBS मॉडल की भी बिकरी करेगी अगर की बात की जाए तो कमपणी ने इसमें 125 CC का इंजन दिया है जो की सिजूकी वर्गन से स्ट्रिप 125 में भी मिलता है इसका एर कूल इंजन 8.4 बीएचपी का पावर और 10.2 एनम का पीक टॉक पर यूज़ करता है 5-6 लीटर फ्यूल टेंक कैपेस्टी वाले सिजूकी एकसेस 63 के MPL का माइलेज ओफर ये इसमें दे रहे हैं साथ ही अगर फीचर की बात करें तो इसमें all wheels, analog, digital meter, lumby seat और साथ ही one push central locking system है इसके front pocket में charging socket भी मिल सकता है साथ ही CBS के लावा इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया इसके साथ ही XS 125 भारत में 125 CC सेग्मिंट की सबसे जादा बिखने वाली scooter ये मानी जा रही है